हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा, अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करना। उसी के साथ साथ अगर आप चाहो तो FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन को हिट करके ऑल यहाँ पे भी सिलेक्ट कर लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, अभी का सबसे ज़्यादा हॉट टॉपिक की अगर मैं बात करूं, एंड ये जो टॉपिक है वो स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, नो डाउट उसका डायरेक्टली ने इनडायरेक्टली हम लोगों को कनेक्शन ज़रूर देखने को यहाँ पे फिलहाल तो मिल रहा है। एंड वो टॉपिक है दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है, यूक्रेन वर्सेस रशिया। यस, अगर हम लोग बात करें विदेश के मार्केट से रिलेटेड, विदेश के न्यूज़ भी इम्पैक्ट ज़रूर लेते आते हैं। अ, अगर हम हमारे इंडियन मार्केट की बात करें, उसमें अमेरिकन बाज़ार का अच्छा खासा योगदान रहता है, यूरोपियन मार्केट्स भी रहते हैं। बट इस वक्त की अगर हम लोग बात करें तो कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ की अगर हम लोग बात करें तो उसमें तो Russia, Ukraine जैसे हम लोगों को देश देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, जहाँ पे मतलब आप सभी लोगों को पता है कि कमेंट सेक्शन में भी इस, इस टाइप के सवाल पूछे जा रहे हैं, सर क्या WORLD WAR 3 का यहाँ पे पॉसिबिलिटी है या नहीं। तो दोस्तों, मुझे जो जेन्युइनली लगता है वो मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा along with the logic, right. So चलिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट जो चीज़ है उसको मैं सीक्वेंस के साथ यहाँ पे आप लोगों के सामने रखना चाहूँगा, क्योंकि अगर देखा गया तो दोस्तों आप रशिया के बाजार यहाँ पे देख सकते हैं, जो भी इंडेक्स अवेलेबल है रशिया के, लगभग 5% की गिरावट। एंड ये 5% ऐसा ही नहीं है, एक महीने का चार्ट पैटर्न देख सकते हो, 6 महीने का चार्ट पैटर्न ऑलरेडी यहाँ पे हम लोग को अच्छा खासा प्रेशर देखने को मिला है। कुल मिलाकर अगर मैं यहाँ पे बात करूँ दोस्तों तो आप लोग देख सकते हैं लगभग इंडेक्स की मैं बात करूँ 25% के आसपास की गिरावट। एंड अगर बहुत ही बॉटम तक अगर हम लोग जाते हैं तो इंडेक्स में 30+ प्लस परसेंट की गिरावट। ये कोई कोविड का इशू नहीं है, आप सब लोग पता है ये दुनिया भर के बाजार नहीं गिर रहे, सिर्फ रशियन मार्केट यहाँ पे गिर रहा है, क्योंकि वहाँ पे इंटरनल इशू बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। उसी के साथ साथ अगर आप लोग यहाँ पे दूसरा भी उनका इंडेक्स चेक करोगे तो आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे गिरावट जैसे ही चार्ट पैटर्न यहाँ पे लगातार पिछले 3 महीने से प्रेशर ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो रीज़न बहुत ही साफ है दोस्तों, यहाँ पे वॉर जैसी सिचुएशन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो, इसका कनेक्शन यहाँ पे ये लगाया जा रहा है, क्या यहाँ पे वर्ल्ड वॉर हो सकता है? क्योंकि अगर वर्ल्ड वॉर जैसी सिचुएशन क्रिएट हुई तो जाके हमारे इंडियन मार्केट को इसका बहुत अच्छा खासा, बहुत अच्छा खासा मतलब बहुत ही बुरी तरीके से आप ऐसा बोल सकते हो, उसके ऊपर इंपैक्ट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकता है। और सिर्फ उसमें इंडियन मार्केट नहीं आएंगे, दुनिया भर के जितने भी मार्केट है वो उसके चंगुल में यहाँ पे आ सकते हैं। सो दोस्तों, क्या वर्ल्ड वॉर होगा? तो ये जानने के लिए आप लोगों को थोड़ा सा कुछ, um, इंपॉर्टेंट पॉइंट पता होनी चाहिए, क्योंकि इसके पहले अगर जो भी चीज़ें हुई थी उसका बेस लेके मैं आप लोगों को ये थोड़ा सा ओवरव्यू करने वाला हूँ। यहाँ पे मैं कोई हिस्ट्री चैनल स्टार्ट नहीं कर रहा हूँ, बट आपको बहुत ही आसान भाषा में सारी चीज़ें यहाँ पे समझ में आ जाएगी।
सो दोस्तों यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। प्रेजेंटेशन खराब हो सकता है बट दोस्तों जो कंटेंट आपको मिलेगा वो और किधर भी यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो देखिए दोस्तों, joe baiden आप सभी लोगों को पता ही है, राइट। तो फिलहाल उन्होंने यहाँ पे एक बात सीधा कह दी है, किनको, जो यूक्रेन में अमेरिका के जो जितने भी सिटीज़न हैं उनको कह दिया कि आप यूक्रेन जल्द से जल्द यहाँ पे छोड़ दो। जैसे joe baiden ने ये सारी चीज़ें बोली है, वैसे ही हम लोग कह सकते हैं जापान ने भी कह, कह दिया है उनके लोगों को कि यूक्रेन जितना हो सके जल्द से जल्द यहाँ पे छोड़ दिया जाए, क्योंकि सिचुएशन आप लोगों ने देखी है बहुत ही ख़राब हम लोग को फिलहाल तो देखने को मिल रही है। प्लस अगर हम लोग बात करें दोस्तों joe baiden की अगर मैं बात करूँ तो उन्होंने ये भी कह दिया है कि मतलब प्रेस कॉन्फ्रेंस आप लोग देखते होंगे कि रशिया जिस तरीके से एग्रेसिवली बिहेव कर रहा है, पता नहीं मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, राइट, कोई गारंटी नहीं, शायद से यहाँ पे मतलब यूक्रेन के ऊपर रशिया अटैक भी कर दे। यस, ऐसी सिचुएशन है, कभी भी अटैक कर सकती है, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने मिलिट्री डिप्लॉय की है, जिस तरीके से आर्म्स एंड एमिनेशन आजू बाजू में देखने को मिल रहे हैं, मतलब रशिया मन बनाकर ही यहाँ पे आया हुआ है, ऐसा यहाँ पे फिलहाल तो सिचुएशन देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो दोस्तों ये सारी चीज़ें देखने के बाद जैसे कि आप लोग यहाँ पे सोचोगे सर क्या यहाँ पे अभी वर्ल्ड वॉर जैसी सिचुएशन स्टार्ट होगी? देखिए अगर वर्ल्ड वॉर होता है तो जाके यहाँ पे हालत ख़राब हो सकते हैं। मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, देखिए जब भी वॉर होता है ना, राइट, दो कंट्री के बीच में होता है, कोई भी ए बी पकड़ लेना, इनके बीच में होता है, अगर वो वॉर उन्हीं तक सीमित रहा ना तो फिर बाकी दुनिया को इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, राइट। बट अगर इनमें बाकी देश भी क्या होने लगे, पार्टिसिपेट होने लगे, तो फिर जाके बहुत ज़्यादा दिक्कतें हो सकती है। मतलब चलो मैं आपको थोड़ा सा एक ओवरव्यू दे देता हूँ कि वर्ल्ड वॉर कैसे स्टार्ट होते थे। मतलब इसके पहले भी आप लोगों ने देखा होगा, मैं एग्जैक्ट नहीं जाना चाहूँगा, जैसे मैंने कहा कि आप लोगों को एक आइडिया देने के लिए। अभी यूक्रेन की बात करें, ये यूक्रेन ने पकड़ लेना, अभी रशिया यहाँ पे इसके ऊपर अटैक करके यहाँ पे यूक्रेन को, को काबिज करने की कोशिश भी यहाँ पे कर सकता है, आप लोग ऐसा भी बोल सकते हो। सो, ये रशिया एंड यूक्रेन के बीच का मामला है बेसिकली अगर हम लोग बात करें। बट आपको पता है बहुत सारे हम लोग को अलायंस भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि यूक्रेन ये एक्सपेक्टेशन लगाकर बैठा हुआ है कि नाटो उनकी मदद करेगा, अमेरिका उनकी मदद करेगा, अगर रशिया हमारे के ऊपर अटैक करेगा तो अमेरिका हमारी मदद करेगा, मतलब ऐसे अलग-अलग एक्सपेक्टेशन होते हैं। फॉर एग्जांपल हम लोग पकड़ लेते हैं एक ऐसी कंट्री एक्स वाई जेड नाम की कंट्री है, रशिया ने अटैक किया यूक्रेन के ऊपर, तो दोस्तों X Y Z and Ukraine के बीच में पहले ही करार हुआ था कि अगर हमारे साथ अगर ऐसा कभी हुआ तो आप मदद करने आएंगे, एंड आपके ऊपर अगर कोई अटैक हुआ तो यूक्रेन आपकी मदद करने आएगा, क्योंकि हम लोग छोटे कंट्रीज हैं, हमारे साथ और कोई जुड़ना नहीं चाहेगा तो आप मदद करो। अभी जैसे कि मैंने आपको बताया कि रशिया ने यूक्रेन के ऊपर अटैक किया, अभी रशिया और ये एक्स वाई जेड कोई भी कंट्री पकड़ लो, उनका कोई दुश्मनी नहीं, बट जैसे मैंने कहा था कि यूक्रेन के ऊपर अटैक किया तो इसीलिए एक्स वाई जेड ने रशिया के ऊपर अटैक किया। अभी रशिया तो पूरा गुस्सा जाएगा कि आपने क्यों यहाँ पे हमारे ऊपर अटैक किया, बट इन्होंने यूक्रेन के साथ और इनको ऑलरेडी यहाँ पे आप बोल सकते हो ऐसा पार्टनरशिप भी बोल सकते हो इजी समझने के लिए। तो रशिया क्या करेगा, इनके ऊपर अटैक करेगा। तो इसके ऊपर अटैक किया तो अगर इनका कोई और अलायंस रहेगा एबीसी करके फॉर एग्जांपल समझो, तो फिर वो इनके साथ आएंगे। फिर रशिया अपने अपने अलायंसेस रहेंगे, उनको बोलेंगे इन्होंने हमारे ऊपर अटैक किया, तो ये ऐसा चेन बनते जाता है दोस्तों एंड ये वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो जाती है। सो दोस्तों वर्ल्ड वॉर बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ दोस्तों, स्टॉक मार्केट से रिलेटेड है, इनडायरेक्टली या फिर डायरेक्टली आप बोल सकते हो। देखिए वर्ल्ड वॉर स्टार्ट होने के लिए जो दो कंट्रीज है ना, उसके बाहर की कंट्री का भी इन्वॉल्वमेंट उसमें अगर आ गया एंड वहाँ पे अगर मैटर सीरियस हो गया तो जाके वो वैसी स्थिति क्रिएट हो सकती है। मतलब देखिए अब जैसे मैंने आपको कहा कि यहाँ पे यूक्रेन वर्सेस रशिया यहाँ पे फ़िलहाल चल रहा है, अगर इनसे रिलेटेड ये सारा फाइटिंग यहाँ पे चलता रहेगा एंड इसमें कोई ना कोई जीतेगा कोई ना कोई हारेगा, तो बाकी के मार्क मैं मार्केट के हिसाब से बात करूँ तो थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ेगा, ज़्यादा नहीं पड़ेगा। बट अगर इसमें कोई थर्ड कंट्री इन्वॉल्व हो जाती है तो फिर जाके थोड़ा सा मामला फिर बिगड़ सकता है। मतलब यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा डायरेक्टली दोस्तों, वर्ल्ड वॉर होगा या नहीं ये यूजुअली डिपेंड करता है यूएसए के ऊपर, यस अमेरिका के ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों, क्योंकि अमेरिका देखा गया तो यूक्रेन होप लगाकर बैठा हुआ है कि अमेरिका हमारी मदद करने आएगा। आप अभी अभी जो joe baiden का जो अभी का लेटेस्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस है, स्टेटमेंट है, उसको एक बार देख लेना। उन्होंने सीधा बोल दिया है कि अगर रशिया यूक्रेन के ऊपर अटैक करता है तो यूक्रेन प्लीज़, मतलब आप होप मत रखना कि हम लोग आपको बद-, मतलब बचाने यहाँ पे आएंगे। सो उन्होंने ये साफ मतलब बता दिया है। उन्होंने ये भी बोल दिया, उनके सिटीजन्स को बोला है कि अगर यहाँ पे रशिया यूक्रेन के ऊपर अटैक करता है तो अफगानिस्तान में जैसे हुआ था, हम लोगों ने हमारी ट्रूप्स भेजे थे और वहाँ से उनको बाहर निकाला था, तो वैसे हम लोग बिल्कुल भी कुछ करने वाले नहीं हैं। सो ये उन्होंने साफ साफ चेतावनी अपने ही लोगों को दी है कि आप जल्द से जल्द यूक्रेन छोड़ दो करके, क्योंकि अगर हम लोगों ने यहाँ पे अमेरिकन सिटीजन्स को यहाँ पे बचाने के लिए हमारे सोल्जर्स भेजे एंड फॉर एग्जांपल रशिया अगर हमारे सोल्जर्स के ऊपर अटैक कर देता है एंड अगर हमारे सोल्जर्स को अगर कुछ हुआ तो फिर ये वॉर जैसी सिचुएशन फिर क्रिएट हो सकती है। मतलब रशिया ने अमेरिका के ऊपर अटैक किया, ऐसा भी हो सकता है। सो, इसीलिए joe baiden बिल्कुल भी रिस्क लेना यहाँ पे नहीं चाहते। उनके स्टेटमेंट से ही पता चलता है कि यहाँ पे फिलहाल वो इतने एग्रेसिव नहीं है जितना कि मिस्टर पुतिन एग्रेसिव देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो आप लोग कह सकते हैं दोस्तों, जो आप लोग पूछ रहे हो कि वर्ल्ड वॉर सर क्या यहाँ पे होगा, मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, बट ये जो चीज़ें हैं आप चाहो तो आपको ये बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशंस भी गूगल के ऊपर इजीली अवेलेबल हो जाएंगे कि यहाँ पे अगर यूक्रेन वर्सेस रशिया हो गया तो कोई ना कोई जीतेगा हारेगा, फॉर एग्जांपल अगर होता है तो, राइट, तो इससे ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बट अगर यहाँ पे अमेरिका में सीधा नाम ही लेना चाहूँगा, अगर अमेरिका यहाँ पे इन्वॉल्व हो जाता है तो फिर बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो सकती है। अभी तक अगर मैं बात करूँ, आप चेक कर लेना गूगल के ऊपर, अमेरिका का स्टैंड है, joe baiden ने बार बार बोला है कि हम लोग यहाँ पे मदद करने नहीं आएंगे, चाहे वो डायरेक्टली बोला हो या फिर इनडायरेक्टली बोला है। तो दोस्तों हम लोग कह सकते हैं अकॉर्डिंग टू अभी का लेटेस्ट स्टेटमेंट के हिसाब से कि अगर वो बीच में नहीं पड़ेंगे तो फिर वर्ल्ड वॉर का ज़्यादा सवाल यहाँ पे नहीं आता। अभी के हिसाब से मैं कह रहा हूँ, देखिए ये बाद में कुछ भी कर सकते हैं, इसका कोई गारंटी नहीं है कि उन्होंने बोला है करके। सो ये चीज़ें अभी हम लोग को यहाँ पे फिलहाल देखने की अमेरिका का स्टैंड क्या सेम रहता है या फिर बदलता है। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सिचुएशन अभी हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है। डायरेक्टली बोल देना वर्ल्ड वॉर स्टार्ट होना थोड़ा सा जल्दबाजी होगा, इतना सिंपल नहीं है दोस्तों ये बोलना वर्ल्ड वॉर जैसी चीज़ें। एंड खास करके आपको पता है यहाँ पे कि यूएसए कंट्री को पता है कि मतलब इकोनॉमी के हिसाब से वो दुनिया को लीड करते हैं। फिलहाल अगर आप लोग देखोगे तो चाइना के साथ अगर हम लोग बात करें, बहुत ही उनका क्लोज कॉम्बैट हम लोग को देखने को मिलता है, टक्कर देखने को मिलता है। एंड ऐसे वक्त अगर यूएसए इन सिचुएशन में फंस गया तो आपको पता है कि इकोनॉमी के हिसाब से फिलहाल बाजार कैसे चल रहा है आप लोगों को पता है, बहुत ही ज़्यादा डिजास्टर यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल सकता है। तो Joe Biden के ऊपर उस लेवल का भी प्रेशर है। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है दोस्तों। वॉर मतलब सिर्फ ऐसा ही गेम नहीं है कि वॉर स्टार्ट हो गया। आपको पता है महंगाई किस आसमान तक छू जाती है, क्योंकि जब देश को बचाने की बारी आती है तो पूरा पैसा, पूरी ताकत वहाँ पे लगाई, लगानी पड़ती है, क्योंकि जाने तो जाने वैसी चीज़ें हो जाती है। तो सारी चीज़ें इतनी महंगी हो जाती है। आप चेक कर लेना, ये डॉक्यूमेंटेशन आप लोगों को सारे मिल जाएंगे। यूट्यूब के ऊपर भी हिस्ट्री वाले वीडियोस पढ़ लेना, आपको समझ में आएगा। ये वॉर मतलब ऐसा नहीं है कि किधर भी हो गया तो जो चल रहा है वैसे ही चलेगा, बहुत ज़्यादा चीज़ें महंगी हो जाती है, राइट। जितना हो सके आर्मी, नेवी, एयरफोर्स जो भी आर्म फोर्सेस रहते हैं उनके ऊपर खर्चा करना पड़ता है। तो ये सोचने के लिए, बोलने के लिए ईजी लगता है, बट प्रैक्टिकली इतना ईजी नहीं है कि वॉर स्टार्ट कर दे करके। और अमेरिका की अगर मैं बात करूँ तो आप लोगों को पता है कि मतलब इकोनॉमी के हिसाब से फिलहाल वो कितना ज़बरदस्त लीड यहाँ पे कर रहा है। सेम अगर हम लोग इंडिया की भी बात करें दोस्तों, इंडिया तो बिल्कुल भी नहीं चाहेगा कि यहाँ पे वॉर जैसी सिचुएशन हो जाए, क्योंकि आपको पता है इंडिया देखा गया तो पूरी दुनिया अभी इंडिया को एज अ इमर्जिंग मार्केट देख रही है। यहाँ पे इन्वेस्ट करने के लिए लोग लिटरली आना चाहते हैं। इंडिया यहाँ पे बाहर की कंट्रीज़ को यहाँ पे अभी ऑफर दे रही है, ऑफर दे रही है मतलब उनके जो ऑफर्स आते हैं वो हम लोग ठुकरा के उनको काउंटर ऑफर दे रहे हैं कि अगर आपको यहाँ पे आना है, बिजनेस करना है तो आपको ये करना पड़ेगा। और बहुत सारे कंट्री कर भी रहे हैं, क्योंकि इंडिया आप लोग सब सभी लोगों को अभी पता चल चुका है, इंडिया अभी आने वाला जो 10 साल रहने वाला है, 10 से 15 साल, इंडिया में ज़बरदस्त ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ है, राइट। मार्केट ऊपर नीचे चलता रहता है, बट ये अपॉर्चुनिटी कोई खोना नहीं चाहेगा। इसीलिए इंडिया बिल्कुल भी नहीं चाहेगा कि वॉर जैसी सिचुएशन, एंड वर्ल्ड वॉर तो भूल ही जाओ, वर्ल्ड वॉर तो कोई भी नहीं चाहेगा, राइट। तो ये फिलहाल हम लोगों को देखने को मिल रहा है। सो दोस्तों अभी तक जितना भी मैंने आप लोगों को बताया, यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि पूरा का पूरा आगे का जो खेल है वो मेरे हिसाब से अमेरिका के हाथ में, मुझे ऐसा लगता है अमेरिका का करंट स्टेटमेंट के हिसाब से अगर वो उसके ऊपर कायम रही, जैसे उन्होंने कहा है, बार बार कहा है कि हम लोग इसमें बीच में नहीं पड़ेंगे, क्योंकि अगर वो बीच में पड़ गए तो फिर मामला बहुत ही ख़राब हो सकता है फिर, राइट। सो अगर वो नहीं पड़ते इसमें, राइट, तो फिर हम लोग कह सकते हैं कि माहौल थोड़ा सा ख़राब हो सकता है, बट वर्स्ट नहीं हो जाएगा। ये फिलहाल की सिचुएशन के हिसाब से मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा हूँ। सो निफ्टी फिफ्टी की बात करें, दुनिया भर के जितने भी मार्केट की बात करें, नो डाउट हम लोग अभी भी टॉप लेवल पे है, ऐसी कोई बात नहीं, हम लोग नीचे आगे करके अगर आप चेक करोगे तो आज भी हम लोग अच्छा खासा ही परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। अगर आप मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी देखोगे, दुनिया भर के बाजार, ये देखिए, ये अप्स एंड डाउन तो चलते, इसके पहले भी हुआ है। क्या इंडिया में वॉर नहीं हुए थे? आप सभी लोगों को पता है करगिल जैसे वॉर हम लोग को देखने को मिले, हमारे ऊपर कितने सारे टेररिस्ट अटैक्स होते हुए देखने को यहाँ पे मिले हैं, राइट। बट जैसे मैंने कहा कि अगर वो दो कंट्रीज़ के बीच में ज़्यादा सीमित यहाँ पे रहते हैं तो ज़्यादा वो इशू बाहर तक नहीं जाता है। बट अगर यहाँ पे कोई थर्ड पार्टी इन्वॉल्व हो जाती कंट्री, फिर वो बहुत ज़्यादा पेचीदे मामले क्रिएट हो जाते हैं and then it's leads to the world war. So world war होगा नहीं होगा ये अकॉर्डिंग टू मी अमेरिका क्या स्टैंड लेता है उसके ऊपर अभी चीज़ें डिपेंड है। सो Joe baiden के जो स्टेटमेंट रहेंगे, उनकी आर्मी नेवी एयरफोर्स क्या किस तरीके की हरकतें करती है उसके ऊपर हम लोग आगे की चीज़ें यहाँ पे बोल सकते हैं। सो, जैसे मैंने कहा कि आगे क्या होगा, ये Joe baiden के स्टेटमेंट है, आगे क्या होगा ये हमें भी नहीं पता, बहुत ज़्यादा अनसर्टन है, राइट। बट जिस तरीके की चीज़ें होगी उस तरीके का हम लोग को बाद में रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा, तो उसके ऊपर भी आप सभी लोगों ने यहाँ पे हम लोगों ने फोकस यहाँ पे बना के रखना है। सो, जो भी लेटेस्ट वीडियो आएगी, अ, मतलब न्यूज़ आएगी उससे रिलेटेड मैं आप लोगों को लेटेस्ट वीडियो अपलोड यहाँ पे करके इन्फॉर्म कर दूंगा, तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके यहाँ पे रख लेना। और दोस्तों वीडियो को क्लोज करने से पहले कल आप लोगों ने वीडियो देखा होगा कि यहाँ पे zerodha एंड Upstox में अगर आप लोगों को अकाउंट खोलना है, मैंने नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पे दिए हैं। अगर आप यहाँ पे मेरे लिंक के थ्रू अगर अकाउंट खोलते हो तो बिल्कुल आप बिगनर होंगे, तो नो डाउट इस चैनल पे बहुत सारे वीडियोस है, तो मैं आप लोगों को लर्निंग लेसन अभी तक जितने भी हुए हैं वो आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अगर आप लिंक से थ्रू खेलते हो तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, आपका नाम टाइप कर देना, मैं आप लोगों को वहाँ पे जितने भी अभी तक के लर्निंग लेसन है उसका पूरा का पूरा सीक्वेंस वाइज मैंने सारा लिस्ट आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड कर दूंगा। जो लोग पुराने हैं आप सभी लोगों को ये ऑलरेडी चीज़ें पता है, बैलेंस शीट क्या होते हैं, पी एन एल क्या होता है, सेवन स्टेप्स क्या है, तो वही चीज़ें मैं उनको वहाँ पे यहाँ पे वापस देने वाला हूँ, कोई अलग से वीडियो वहाँ पे नहीं है। सो ज़रूर अगर आप लोग अकाउंट ओपन करते हैं zerodha Upstox में, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नाम जरूर मेंशन करना कमेंट सेक्शन में, तो आप लोगों को मैं वो सारे वीडियो के लेक्चर्स भी प्रोवाइड कर दूंगा। सो आशा करता हूं दोस्तों ये टॉपिक आप लोगों को इजीली समझ में आया होगा, तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।